दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी कोई व्यक्ति शराब पीता है और ये शराब थोड़ी ज़्यादा हो जाती है तो लोग शरीर से अपना कंट्रोल खोने लग जाते हैं. लोगों को फिर बोलने चलने में दिक्कत होने लगती है. क्या कभी आपने सोचा है कि आखिर ऐसा होता क्यों है और किस वजह से होता है? अगर नहीं तो आज की वीडियो में मैं आपको इसी बारे में बताऊंगा कि शराब शरीर में जाकर क्या काम करती है और शरीर में किस तरह के परिवर्तन इससे होने लगते हैं. दोस्तों, जैसे ही शराब का एक घूंट हम पीते हैं तो शरीर के अंदर जाते ही शरीर पर असर दिखने लगता है. alcohol सबसे पहले पेट में गैस्ट्रिक एसिड बनाता है और पेट की म्यूकस लाइन में सूजन पैदा कर देता है. इसके बाद आते alcohol सोखती है और उसके बाद ये विंग के जरिए लीवर तक पहुंचता है. लीवर बहुत ही करीब होता है, ऐसे में इस बात की संभावना ज़्यादा होती है कि ये पेट से सीधे लीवर में पहुंच जाए. इसके बाद लीवर बहुत सारे alcohol को नष्ट कर देता है और शरीर पर होने वाले इसके प्रभावों को कम कर देता है. लेकिन जिन तत्वों को लीवर नहीं तोड़ पाता वो सीधे दिमाग तक पहुंच जाते हैं. ऐसे में कुछ ही मिनटों में आप शरीर से कंट्रोल खोने लगते हैं और इसके बाद alcohol केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है. फिर ये तंत्रिका तंत्र के कनेक्शन को तोड़ता है, जिसके बाद कोशिकाएं बहुत सुस्ती से काम करना शुरू कर देती है. फिर मस्तिष्क खुद इस परिस्थिति से निपट नहीं पाता है. alcohol मस्तिष्क के सेंटर पार्ट पर भी हमला करता है, जिसके बाद व्यक्ति खुद से कंट्रोल खो देता है. आपको बता दूं कि शराब पीने से लीवर पर काफ़ी असर पड़ता है और लीवर अपना काम ठीक से नहीं कर पाता. खास बात यह भी है कि लीवर में दर्द नहीं होता और शराबी को पता ही नहीं लगता कि उसे दिक्कत क्या है. इसका पता तभी लगता है जब वो जांच के लिए डॉक्टर के पास जाते हैं. इसलिए ज़्यादा alcohol पीने वाले लोगों को ऐसी जांच करवाते रहना चाहिए. आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही. उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी. दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें. मिलते हैं दोस्तों एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।